ये देखिए कितना अच्छा दही बन करके तयार हुआ है इसकी थोड़ी से मलाई मैं उतार कर दिखाती हूँ आपको ये देखिए कितनी अच्छी मलाई आई है दही पर और थोड़ा सा कट करके हम इसे बाउल में डालेंगे देखे बिल्कुल भी पानी नहीं है इसमें बिल्कुल एक समान दही जम कर तयार हुआ है हलवाई वाले भी इसे तरीके से दही जमाते हैं तो आज मैं शेयर करूंगे आपके साथ हलवाई वाले तरीके से दही जमाने की एक ट्रिक जिससे चाहे सर्दी हो या गर्मी आपका दही एक समान जमेगा और बिल्कुल भी पानी नहीं होगा उसमे तो चलिए शुरू करते हैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल में दही जमाने का एक आसान सा तरीका और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो वीडियो के नीचे जो सब्स जैसे ही दूद में उबाल आने लगेगा हम एक चम्मच लेंगे और उसकी हैल्प से हम सारी मलाई को दूद में मिक्स कर देंगे ये देखे इस तरीके से मलाई को मिक्स कर देना है और इसे हम एक मिनट तक लो फ्लेम पर ही उबालेंगे इस तरीके से उबालने से दूद पे अच्छी गाड़ी मलाई आएगी और दही अच्छा जम कर तयार होगा और एक मिनट के बाद हम फ्लेम को ओफ कर देंगे और दूद को हम ट्रांस्पर करेंगे दूसरे बाउल में तो मैंने यहाँ पे एक स्टील का चोटा बाउल लिया है आप चाहिए तो प्लास्टिक का या मिट्टी का कोई भी बरतन ले सकते हैं और यह दूद हम इस बाउल में डाल देंगे दूद डालने के बाद यह देखिए दो मिनट के बाद ही कितनी अच्छी मिलाई आ गई है तो अब हम चमच लेंगे और इसे हम फैंटेंगे इस तरीके से जाग बनाते हुए हम उपर से निचे इसे फैंटेंगे यहाँ पे हमें इस बात का ध्यान रखना है कि दूद को ठंडा नहीं होना चाहिए अगर दूद ठंडा हो गया तो आप इसे ना फैंटेंगे तो दो मिनट के बाद यह देखिए कितने अच्छे जाग आ गए है दूद पर तो यही मलाई जम कर तयार होगी दही तो हमने पंखे के नीचे ऐसे ही रहने देंगे ठंडा होने के लिए और 15 मिनट के बाद हम इसे चैक करेंगे कि दूद जमने के लिए तयार है या नहीं तो हम चैक कर लेते हैं यह देखिए इस तरीके से हम दूद को गुनगुने होने तक चैक करेंगे अंगुली बिल्कुल भी जलनी नहीं चाहिए दूद में लेकिन सर्दिम में हमें दूद को थोड़ा सा गरम रखना है ताकि दो मिनट के बाद हमारी अंगुली थोड़ी सी जले और हमें लगे कि हाँ दूद अभी गरम है दही जमाने के लिए दूद तयार है अब हम एक टोवल लेंगे आप कोई भी कंबल ले सकते हैं या कपड़ा ले सकते हैं मैंने आप एक किचन टोवल लिया है अब हम दही वाले बावल को इस कपड़ के उपर रख देंगे अ और बिल्कुल सारी मलाई नहीं हटानी है हमें, अब हम दही में जावल लगाएंगे, तो जावल लगाने के लिए मैंने यहां पे एकदम गाड़ा दही लिया है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, ऐसा ही दही लेना है हमें, तो आदा किलो दूद के लिए मैंने यहां पे तो दालेंगे तो बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा दाही हम तीन से चार बार डालेंगे WHY को माने आप याप है पांच बार रती है इंगे तो sell को हिलाना नहीं थी जमाने के लिए रेत गया दीन तो जावन यहांने यह भी लिए अफेंगे अब इस पर कवर लगादें मैंने यहां पर दही जमाने की पूरी प्रसेस आपके साथ शेयर की है तो इस तरीके से अगर आप दही जमाएंगे तो सर्दी हो या गर्मी एकदम अच्छा और एक समान दही जम करके तयार होगा तो मैं इसको फिर से कवर कर दिया है और इसे हम 5-6 गंटे के लिए ऐसे ही रहने देंगे तो हम इसे थोड़ी सी गरम जिगह पर रखेंगे और हमें इसको बिल्कुल भी चूना नहीं है जब तक की दही अच्छे से ना जम जाए और 6 गंटे के बाद मैं इसका कवर हटा रही हूँ तो ये देखिए कितना अच्छा दही बन करके तयार हुआ है तो इसे जमने के बाद हम तुरंत इसे फ्रीज में रख देंगे तो इस पर जो मलाई होगी वो एकदम गाड़ी हो जाएगी और ये देखिए कितने अच्छी मलाई आई है इस पर बिल्कुल भी पानी नहीं है इसमें तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था एकदम गाड़ा मलाईदार दही बीना पानी वाला और एकदम हलवाई स्टाइल में हमने से बनाया है जो हलवाई अपनी ट्रिक्स यूज करते हैं दही जमाने के लिए वही ट्रिक्स आज मैंने यूज की है तो फ्रेंट्स अगर आपको ये रेसिपी की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा और ऐसे ही और ट्रिक्स में आपके लिए लाती रहूंगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले वीडियो की नेचे जो सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर दे थैंक्यू फर वोचिंग